Hey guys, this is Monika Singh and welcome to our channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। और आज हम बात करने वाले हैं B.Ed 2nd year की CC-5 file के बारे में। नाम है इसका क्रिएटिंग एन Inclusive School. ये आपकी पहली बुक है जिसका assignment files आज आपको देखने को मिलेगी। इससे पहले हम CC-6 अपलोड कर चुके हैं, CC-7 अपलोड कर चुके हैं और ICT, understanding of ICT upload कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हो, चैनल पर जाकर आपको वीडियो मिल जाएगी और सबकी PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है। इसके अलावा कोई भी क्वेरी होती है वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। देखिए, शेयर आपकी मर्ज़ी है, आप किसी को, अ, शेयर करेंगे तो उनकी भी हेल्प हो जाएगी। बाकी अगर आपको अच्छा लगता है तो कम से कम लाइक तो ज़रूर कीजिए, जिससे पता चल जाए कि हाँ आपको वीडियो पसंद आ रही है। अगर 10 लोग देखते हैं तो उसमें से सिर्फ 3 या 4 ही लाइक करते हैं, ऐसा क्यों? <laughs> अगर कोई कमी लग रही है तो आप बता सकते हो, कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और अगर नहीं है, हेल्प हो रही है तो लाइक कर सकते हैं, उससे, आ, कुछ पे तो नहीं करना पड़ रहा है, ओनली लाइक करना है। तो देखिए, इसका भी PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। ये भी हमारे फाइल से नहीं है, मैंने कंटेंट ले लिया है और वो कंटेंट ही आपको मैं शो करने वाली हूँ। सारा कंटेंट बुक से ही है, क्योंकि देखिए, अ, फाइल से आप करेंगे इसके, अ, जो बुक का कंटेंट है ये, ये भी आप पूरा ऐसे ही लिख सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत कुछ कम करना चाहते हैं तो वो भी आपकी मर्जी, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। और देख लेते हैं आगे हम, ठीक है। देखिए, टॉपिक लिया है हमने Inclusive School Management. सबसे पहले मैनेजमेंट के बारे में हमने बताया, इसकी मीनिंग बताई, डेफिनेशन दिया है यहाँ पे, ठीक है। ये डेफिनेशंस यहाँ तक आ गई हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है बाधित बालकों हेतु समावेशी स्कूल का प्रारूप, outline of an ideal inclusive school for disabled children, ठीक है। यहाँ उनका प्रारूप दे दिया है कि कैसा होना चाहिए आपका Inclusive School, ठीक है। आगे चले हम, देखिए यहाँ पे हमने पिक्चर ऐड कर दी है एक Inclusive School की। तो यहाँ मैंने कुछ पिक्चर्स ऐड की हैं 5-6, आप इनको भी ले सकते हैं, चाहें तो और दूसरी भी डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि आपको फाइल में मैं, अ, लगानी होती है, ठीक है। ये आ गया, यहाँ पर नॉर्मल बच्चे भी हैं और डिसेबल्ड बच्चे भी हैं। तो Inclusive School आपको पता ही है वही होता है जहाँ हर प्रकार का बच्चा पढ़ सकता है, उसको वहाँ सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं और फैसिलिटीज़ जो उसके लिए होनी चाहिए वो मिलती हैं, वो अपने आप को अलग महसूस नहीं करता, ठीक है। आगे चले हम तो कक्षा अधिगम परिस्थितियों का अनुकूलन, adapting the classroom learning situations, कैसी होनी चाहिए आपकी क्लासरूम, ठीक है, उसका परिस्थितियाँ, सिचुएशन, वातावरण कैसा होना चाहिए। तो यहाँ पे कोई च-, कुछ 4 पॉइंट्स दिए हैं, भौतिक वातावरण की व्यवस्था, अनुदेशनात्मक वातावरण का संगठन, शिक्षा की तकनीकी का प्रयोग और समय तथा अन्य संसाधनों की प्रबंधन प्रवृत्ति। इसी को डिटेल में आगे हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन कर दिया गया है, ठीक। फिर से हमने एक ये पिक्चर ले ली है, देखिए ठीक है, यहाँ ये पॉइंट्स आपके पूरे होते हैं। और नेक्स्ट हमारी आ जाती है कक्षा प्रबंधन की प्रविधियाँ, techniques of classroom management. Classroom manage करने के लिए आप कौन कौन सी टेक्निक फॉलो करते हैं। जैसे पहले दिया है लय, लया, लयात्मकता एवं मनोवैज्ञानिक अनुक्रम, ठीक है, ये इससे रिलेटेड पिक्चर हो गई। तो आप जैसे चाहें वैसे इन पिक्चर्स को अलग अलग पेज पे पेस्ट कर सकते हैं। ये हो गया, ठीक है। क्लासरूम टेक्निक्स ही तो हुई, आप पढ़ा कैसे रहे हैं यहाँ पे। आप देख रहे हो यहाँ नॉर्मल बच्चा भी बैठा है और एक दृष्टिबाधित बालक भी बैठा हुआ है। देखिए, कक्षा संस्कृति और कक्षा व्यवहार की संहिता। आगे आपका है कक्षापक की, सॉरी, अध्यापक की शिक्षण में भागीदारी। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कक्षा का सामाजिक तथा भावात्मक वातावरण। आगे हमारा स्व प्रबंधन तथा कक्षा का वातावरण और विद्यार्थियों की भागीदारी। ये पिक्चर ऐड कर दिया है और ये विद्यार्थियों की भागीदारी यहाँ तक पूरा होगा आपकी ये दो लाइनें। और नेक्स्ट हमारा लास्ट ही टॉपिक है कक्षा प्रबंधन हेतु अध्यापक की भूमिका। टीचर का रोल क्या होगा क्लासरूम मैनेजमेंट में, तो अध्यापक की भूमिका दी है। इसके बाद दार्शनिक भूमिका बताई है अध्यापक की। आगे है मार्गदर्शक की भूमिका, अनुसंधानकर्ता की भूमिका, प्रबंधक की भूमिका और नेतृत्व की भूमिका। ठीक है, तो ये आपका फाइल का कंटेंट पूरा हो जाता है। पिक्चर्स आपको दे दी गई हैं और आपको पूरा PDF ये टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इसके अलावा कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम लगती है वीडियो में, कंटेंट में, आप बता सकते हो और अच्छा करने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, तो हम अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.